Hello children, today we shall start our chapter with the topic air transport, वायु परिवहन। Since early times, man has had the desire to fly like a bird in the open skies. शुरुआती समय से ही मनुष्य की इच्छा है कि वो एक पक्षी की तरह खुले आकाश में उड़े। He was able to fulfil his desire by flying in the hot air balloon. उसकी ये इच्छा सफल हुई थी जब वो एक गर्म हवा के गुब्बारे में उड़ा। He was it was only nineteen eight that the Wright brothers made the first successful flight in an aeroplane. ये केवल 1908 की बात है कि राइट ब्रदर्स ने पहली सफल उड़ान भरी हवाई जहाज में। Airways have shrunk distances in an amazing manner. Airways ने दूरियों को एक बहुत ही अद्भुत तरीके से कम कर दिया है। It take seventeen hours to reach Delhi from Mumbai by Rajdhani Express train but only two hours by an aeroplane. केवल सत्रह घंटे लगते हैं दिल्ली पहुँचने में मुंबई से राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन से, और केवल दो घंटे लगते हैं दिल्ली पहुँचने में हवाई जहाज से। Mumbai Delhi air route is the busiest in the country. Mumbai Delhi हवाई मार्ग जो है वो सबसे व्यस्त मार्ग है हमारे देश में। Air travel is the fastest fastest and most comfortable but costly mode of transport. हवाई यात्रा सबसे तेज और सबसे आरामदायक लेकिन सबसे महँगा यातायात का साधन है। The chief advantage of air travel is that it can cover difficult landforms like mountains, desert, forest and water bodies without any problem. हवाई यात्रा का सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये है कि ये जो बहुत ही कठिन कठिन स्थल रूप होते हैं, जैसे कि पर्वत आ गए, रेगिस्तान आ गए, जंगल आ गए और पानी के जितने भी स्रोत आ गए, उन सबको आसानी से पार कर जाती है बिना किसी समस्या के। In the beginning the aircrafts were small and could fly over short distances only. शुरुआत में जो एयरक्राफ्ट थे, छोटे हवाई जहाज जो थे, वो बहुत ज़्यादा छोटे थे और केवल थोड़ी थोड़ी दूरियों पर ही वो उड़ सकते थे। But now an aeroplane can carry hundreds of passenger and tons of cargo over great distances. लेकिन एक, अब एक हवाई जहाज सैकड़ों तो यात्रियों को और सैकड़ों टन जो माल होता है वो दूसरी दूर तक, बहुत दूर दूर तक ले जा सकता है। The airports provide various services like duty free shops, restaurant, telephone and even free internet service. जो एयरपोर्ट हैं वो हमें विभिन्न सेवाएँ प्रदान करते हैं, जैसे कर रहित दुकानों की, रेस्टोरेंट की, टेलीफोन की और यहाँ तक कि फ्री इंटरनेट की सेवा।
Do you know helicopters are used for surveys, media reporting and emergency services. Helicopter जो होते हैं वो उनका प्रयोग किया जाता है निरीक्षण करने के लिए, मीडिया सूचना के लिए और आपातकाल सेवाओं के लिए। They are useful for transporting the injured to hospital and providing relief to the victims of earthquake, landslide, floods, cyclone etcetera. Helicopter बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। जख्म जख्मी जो हो जाते हैं लोग, जिनको चोट वगैरह लग जाती है, उनको हॉस्पिटल में पहुँचाने में मदद करते हैं। और जो भी अर्थक्वेक, भूकंप से, भूस्खलन से, बाढ़ आने से या चक्रवात आदि आने से जो भी लोगों को परेशानी होती है, जो लोग इन सबसे बहुत ज़्यादा पीड़ित होते हैं, उनको हेलीकॉप्टर के द्वारा ही रिलीफ, आराम सुविधाएँ, भोजन वगैरह प्रदान किया जाता है। All the time we are worried about increase in the prices of petrol and diesel. हर समय हम चिंतित रहते हैं जो कीमतें बढ़ जाती है पेट्रोल और डीजल के भाव की। Most vehicles run on petrol और डीजल। ज़्यादातर जो वाहन होते हैं वो या तो पेट्रोल से चलते हैं या फिर डीजल से। They affect the prices of all commodities like fruits, vegetable, pulses, clothes etcetera. और ये डीजल और पेट्रोल के जो भाव होते हैं, यही दूसरे जो सामान होते हैं जैसे कि फल, सब्जियां, दालें, कपड़े आदि, उनके भाव को भी प्रभावित करते हैं। Now you know why auto and taxi driver demand higher fares whenever fuel prices increase. अब आप समझ गए होंगे कि क्यों ऑटो टैक्सी ड्राइवर और ज़्यादा किराए की मांग करते हैं जब कभी भी पेट्रोल के दाम बढ़ जाते हैं, तो वो भी अपने किराए को बढ़ा देते हैं।